नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सबका Being Healthy पर। दोस्तों, ये हम सब जानते हैं कि स्वस्थ रहने के लिए पर्याप्त मात्रा में विटामिन डी का हमारे शरीर में मौजूद होना बेहद ज़रूरी है। विटामिन डी हड्डियों और मांसपेशियों को मजबूत बनाने का काम करता है, साथ ही हमारे इम्यून सिस्टम को भी स्ट्रॉन्ग करता है। लेकिन भारत में 80% लोग विटामिन डी की कमी से जूझ रहे हैं और इस कमी को दूर करने का सबसे मुख्य स्रोत है सूर्य की रोशनी। अगर रोज़ सुबह 15 से 20 मिनट की धूप ली जाए तो इसकी कमी से बचा जा सकता है, लेकिन किन्हीं कारणों से हम ऐसा नहीं कर पाते। औसतन एक व्यक्ति को एक दिन में 600 आयु विटामिन डी, वहीं 70 से ऊपर वाले बुजुर्गों को 800 आयु विटामिन डी की आवश्यकता होती है। और अगर आप उचित मात्रा में विटामिन डी वाले आहार का नियमित तौर पर सेवन करते हैं तो इससे शरीर में विटामिन डी की कमी को पूरा किया जा सकता है। विटामिन डी का स्तर बनाए रखने के लिए वीडियो में बताई गई चीज़ों को आप अपने भोजन में शामिल कर सकते हैं। बस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा ताकि कोई भी इंफॉर्मेशन आपसे मिस ना हो जाए। और अगर अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही सब्सक्राइब कर ले, क्योंकि यहाँ आपको ऐसी ही हेल्थ रिलेटेड जानकारियाँ मिलती हैं। और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो आइए जानते हैं कि आप अपनी डाइट में ऐसे कौन-कौन से फूड्स को शामिल करें जिससे शरीर में विटामिन डी की कमी को पूरा किया जा सके। एग्स। जी हाँ दोस्तों, डॉक्टर्स भी विटामिन डी की कमी को दूर करने के लिए अंडे का पीला भाग खाने की सलाह देते हैं। इसमें प्रोटीन, कैल्शियम के साथ-साथ विटामिन डी भी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। अगर आप विटामिन डी की कमी से परेशान हैं तो आपको एक अंडा रोज़ाना अवश्य खाना चाहिए। डेयरी प्रोडक्ट्स। दूध और दूध से बने पदार्थ में कैल्शियम और विटामिन डी पर्याप्त मात्रा में होता है। डेली एक ग्लास गाय के दूध से आपको पर्याप्त विटामिन डी मिल सकता है। साथ ही दूध के अलावा दही, पनीर और चीज़ में भी पर्याप्त मात्रा में विटामिन डी पाया जाता है। मशरूम। मशरूम विटामिन डी का एक अच्छा स्रोत है। इसमें विटामिन डी के अलावा vitamin B one, B two, B five और कॉपर जैसे मिनरल्स भी भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं। मशरूम की अलग-अलग किस्मों में विटामिन डी की मात्रा भी अलग-अलग होती है। खासकर ये उन लोगों के लिए प्रभावकारी हो सकते हैं जिन्हें नॉन वेज खाने से परहेज है। फिश। अगर आप नॉन वेज खाते हैं तो मछली विटामिन डी का एक अच्छा स्रोत मानी जाती है। खासकर सालमन फिश का हफ्ते में मात्र एक बार सेवन करने से शरीर में विटामिन डी की कमी को पूरा किया जा सकता है। कॉड लीवर ऑयल, जिसे मछली के लीवर से तैयार किया जाता है, इसमें भी विटामिन डी काफ़ी अच्छी मात्रा में पाया जाता है। आप सालमन के अलावा मैकरेल, टूना, झींगा और कॉर्प फिश को भी अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं।
Soya products. Vitamin D की कमी को पूरा करने के लिए सोया प्रोडक्ट्स जैसे टोफू, सोया मिल्क या सोया चंक्स का इस्तेमाल करना भी बेहद फ़ायदेमंद होता है। इनमें प्रोटीन भी अच्छी मात्रा में पाया जाता है। जिन लोगों को दूध से एलर्जी है, उनके लिए सोया प्रोडक्ट्स विटामिन डी की कमी को पूरा करने के लिए काफ़ी अच्छा ऑप्शन है। ऑरेंज जूस। विटामिन डी वाले फलों के नाम की बात करें तो संतरे का नाम सबसे ऊपर आता है। इसमें विटामिन सी के साथ साथ विटामिन डी भी भरपूर मात्रा में पाया जाता है। एक ग्लास संतरे के जूस में करीब 100 आयु विटामिन डी मौजूद रहता है। फोर्टिफाइड फूड्स। विटामिन डी की कमी को पूरा करने के लिए फोर्टिफाइड फूड भी लाभकारी होते हैं। दरअसल फूड्स में विटामिन्स और मिनरल्स की मात्रा बढ़ाने के लिए फोर्टिफिकेशन का तरीका अपनाया जाता है। इन्हीं के तहत ऐसे कई फूड आइटम्स हैं जिनमें विटामिन डी का फोर्टिफिकेशन किया जाता है। ये किसी विटामिन या मिनरल की कमी को सबसे तेज़ी से पूरा करने का बेहतर तरीका है। विटामिन डी फोर्टिफाइड फूड में bread, cereal, cheese, soya milk या ऑरेंज जूस आता है। दोस्तों, ज़्यादा विटामिन डी की कमी होने पर डॉक्टर्स इसकी कमी को पूरा करने के लिए आमतौर पर विटामिन डी के सप्लीमेंट देते हैं। पर वीडियो में बताई गई ये सारी चीज़ें ही विटामिन डी से भरपूर हैं, तो आप इन्हें आहार में शामिल कर विटामिन डी की कमी को काफ़ी हद तक दूर कर सकते हैं। उम्मीद है कि वीडियो में दी गई जानकारी आपके लिए उपयोगी होगी। अगर कोई भी सुझाव या सवाल हो तो कमेंट ज़रूर करें। जल्द ही मिलती हूँ ऐसी ही जानकारियों के साथ। तब तक के लिए be healthy and take care.